कि नुसकार कैसे हैं आप लोग मैं अपनित नरेंद्र पाद है लाइव हिंदोस्तान की जोतिशिये गारिकरम में आप सब करता हूँ सबसे पहले आट फरवरी दोजार चौदि की ग्रहें है गुरुमश राशी के तु कभक कर ऑधार शुक्र और चंट्रमा धनु राशी में सुर्यास्त के समय है चंद्रमा धर्यवराशी में रहेंगे से दोपहर के बाद Juna fra실 प्रवेश करेंगे जहांब पहले से ही सूरीर बुड्र और मंगम रार्ण है कि शनी कुमब राशी में राषमीं राशी के घृचर में मेश राशी तोड़ी से सी परिशानी हो हffe tir पिता के स्वास्त पे ध्यान दे नए वेवसाय के अभी शुरुवात ना करें वेवसाय तोर पर समय मध्यम रहेगा कुल विला करके थोड़ा सा ध्यान दे करके आगे बढ़ने के वशकता है सुरी को जल देते रहें ब्रिशव रश्य परिस्थितिया थोड़ी से बहतर होंग लेकिन अपमानित होने का भय रहेगा ध्यान रखेगा कारियों में बिभ्मबाधा आएगी प्रेम संतान मध्यम रहेगा व्यापार मध्यम चलेगा हरी वस्तु पास रखें मिथुन रशी चोट शपेट लग सकता है किसी परिशानी में पढ़ सकते हैं बचके पार करें स्वास्त मध्यम प्रेम संतान मध्यम व्यापार भी मध्यम नीली वस्तु का दान करें सेंग राशी शत्रू परिशान करने की कोशिश करेंगे लेकिन वह नत्मस्तक हो जाएंगे उनकी हार हो जाएगी मार्ग में बिगन बाधा जरूर रहेगी स्वास्त मध्यम प्रेम संत स्वास्थ-मान्षिक स्वास्थ-वर्वर रहेगा प्रेम सथ問題 नीली बस तुपास रखे से तुला रश सिनल घरे लुटवाधित रहेगा कि भूमांवान के खरदारी परिशाणी नहीं रहेगा स्वास्थ-मध्यम प्रेम सथ तैस कि स्थिति थोड़ी मुश्किलों से गुज्रेगी अपनों का सात होगा लेकिन अपनों के स्वास्त को लेकर के मन परішान रहेगा के स्वास्त ठ्टाक लेकिन ना कानु गळा की परेशानी हो सकती है प्रेम संतान अच्छा है ब्यापार भीक अभी निवेश ना करें बल्की धनानी के संकेत है कुटुम्बों से थोड़ी अन्वन के संकेत है स्वास्त मध्यम मुखरों के शिकार हो सकते हैं प्रेम संतान ठीक ठाक व्यापार मध्यम रहेगा पीली वस्तु पास रखे मकर राशी उर्जा का अस्तर घटता बढ़ता रहे खर्च के अधिक्तामान को परिशान करेगी अग्यात भैस अताएगा विस्वेकारी इस्थिति का अगाज दिख रहा है स्वास्त मध्यम प्रेम संतान ठीक ठाक व्यापार मध्यम दिख रहा है हरी बस तु पास रखे में डाशी आयमें उतार चड़ाव बना रहेगा स्वा हुआ हुआ